दोस्तों आपके अपने फेरेट यूटूर चैनल शाम कला सेरिंगस में स्वागत है मैं शुरुष कुमार एक बार फिर से आपके साथ और आज आपको बताएंगे यानि अर्थिंग क्यों करते हैं किस लिए करते हैं अर्थिंग कितने प्रकार के यह आज आज आपके अर्थि करना हम आपको बताएंगे यह अर्थिंग्वाला ट्विक इतना इंपोर्टन है कि यह आपकी एलेक्टिशित थोरी के अलावा आपकी इंज्श में बी इन्पोर्टन है बढले यह आपकी प्रेस्त हमें द्रोईंग के सेकंडर की ड्रोईंग में आता है बच्चों के काश सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूं अर्थिंग कि यानि सबसे पहले मानों जीवन में अर्थिंग की आउशकता क्यों पड़ी दोस्तों अर्थिंग की आउशकता इसलिए पड़ी क्योंकि आपको मालूम है अर्थ होता है यह क्यों जरूरी है यह सारी डिटेल आपको बैसिक से बताएंगे यानि अर्थ होता है जो आप लिए इमारत देकलो या कोई बुक्स देख़ लो इनको अर्थ किया जाता है क्यों क्योंकि इनसे मानों को सोकता जटका लगता और जटके से बचने के लिए हम आर्थिंग करते हैं बहИं आपकी मोटर लिओ कोई स्वीच लिओ य Choi भाग ले उसको उपर से हम अर्थ करेंगे अर्थ करने पर यह क्या हो जाएगा जो करण्ट हो जाएगा इसके हmber आपके बहुण हो या कोई इमारत हो इसके जेसे आकाशी वजह से देखते हो वह हो इसके स्बैकुल मुँआ के अपिसों की बाले से आत क्रखें और यहुको लिए पूर्ट पर आतें गर्द करते हैं तो स्विच बूर्ट होता है इसके आलब आपके जो क्यों होते हैं पाइप होते न आधिक को क्या प्रति जाते हैं जिसे ग्राउंड हो जाता है तो में पॉइंट पर आते हैं और आद आपको बताएंगे अर्थ किस परकार बनाते अब आपके जो अर्थिंग होती है यह मुखे दो परकार होती है एक तो होती है प्लेट अर्थिंग एक होती है पाइप अर्थिंग ज्यादातर आपकी प्लेट अर्थिंग कामें लेते हैं अब आपके जो प्लेट अर्थिंग है वो आपको डाइग पूरा ध्यारागना दोश्तों अब लेकर अगर लगबग के तीन मीटर गढ़ाई का गड़ा धो देंगे एक 1.5 से कम तो गट्डा होद लए्या कम से कम एकंद कंसे लोगे तीन अब जीतना कर सकते हो उतना गट्डा खोद दिये उसके वहाँ पर नबबब आविन लगाथ सो झाव हो धंग याने एक परॉंट पॉंट ने इन तीन गड़ा भीं जो ए तो लिए तो मैं के दरहांतर में नफबाइन नबदा बना रहे हैं दोस्तों कि यह अ गया आपकर नबद शेन मीं का सब आप आप मोगेक्रण बनाने हैं आदि आई आप इस नफबा इंटुन्पी नफटेस्फों 1000 920 सिम्य में आपके अंदर जो प्लेता ही कि वह साट इंटू साट सिम्य कि आएगी कि आएगी साट इंसित साट इंटू साट कि या फिर एक biscuit है तो या आ गए इस विद्वेट अब इस प्लेट में क्या करेंगे अविए आपके जिल को पेले ये साइट नहुत तो आपके प्लेट यह साथ यह जग बचकी यह कितनी के है यह लगबग आपकी 15 शेमी की दूरी में तो इसके लिए ध्यारगन दोस्तों जो आपका यह गेप है इसमें नमक वह चारकोल बरजाता है यह नमक के तो डले आते हैं और चारकोल का क्या पता है चून आता है तो इस प्रगार यह तो क्या रहा है चारकोल यानि आपका जो चारकोल आता है वो आ गया और इसके बाद में इसकी दो दो परते लगा देंगी अब यह क्यों लगाते हैं द्यारगने यह अर्थिंग नमी वाले इस्तानों पर अधिव उप्यूक तो होती है यह जहापर नमी है वह आपका नमक के डली आये हैं और चारकोल का चून पर जाता है दोस्तों ध्यारगना बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट आपके लिए और यह 15 सेमी के कांत्री की दूरी में हम भर रहे हैं दोस्तों बहुत ही इजी है आराम से समझना आराम से समझे में आएगा आपको यानि किसी प्रकार का केंप्यों ने चुड़ेंगे हर सीज आपको डिटियल से भी बताएंगी दोस्तों तो यह इस प्रकार हम यह बर रहे हैं अब इसमें लगबग हम पूरे में यह इस प्रकार बनना है दोस्तों जो आप लगबग भर लोगे इसके लाव बात करें दोस्तों आगे जोस्तों क्लास में टाइम जरूरा लगेगा लेकिन धहारकना आपको समझे में भी अच्छे से आएगा दोस्तों क्योंकि नमक आ गया तो यह चार पूल आ गया यानि आपका नमक आ गया तो यह क्या आएगा चार पूल का चोन आएगा फिर यानि इस प्रकार डलेक के आकट्ति क्या आपको इस प्रकार आकट्ति बना लिए दोस्तों यानि कि इस प्रकार आपका ये बन गया अब इसमें नाम दे दू यानि ये तो आपका गड़्डा गया अब ये आपके क्या है प्लेट के साथ से मिएं प्लेट के निकला रहा कोपर प्लेट और कोपर प्लेट नहीं फिर्ट 12 यह एक होती तो च्छे पॉंट टीश्ट याई इसकी डबल हो जाएगी इसके लाव अब यहां तक लगवाग क्लियर हो गया अब इसकी बात गुरू दोस्तों तो इसके बात में द्यारकना दो बाहरात दें तो इसके लिए मैं आपके लिए इस प्रकार कर देता हूं यानि एक पाइप तो आपकी यह आ गई और एक पाइप आपकी यह आ गई ठेगे दोस्तों यहाँ तक किलिए रहने के बाद में यह पाइप अगर आपको थोड़ी थोटी लग रहे है थोड़ा बढ़ने को क्योंकि जितना बढ़ा बनेगा उतना ही अच्छा लगेगा यह आपको फिर को कि अधेके दोस्तों इस प्रकार थोड़ा सा यह थोड़ी दिन दोनों पाइपों के बेच में दोस्तों आराम से देखो पूरा डिट्रेल से समझ में आएगा अब जा रगना यह आपका जो मेल पाइप है कुण सा यह यह क्या जोड़ा उपर जो आपकी फनल आती है पाने डानने के दूसमी और यह पाइप है जो यह पाइप आपका कुण सा है जो इधर इसमें से क्या जा रहा है उआयर हारा है जो आपके लिए गया जता है यहां तर नहीं के रोटने ऑद में लुक्त बाइब तो यह दो पाइप है इन दोनों पंपते हिए अनजये लगए कि कि आ पाइप है यह गुनिश पॉंट 5 mm का पाइप है क्या है गुनिश पॉंट 5 mm का जी आई पाइप है ठीक है दोस्तों इसके अलावा आपकर जो यह पाइप ने गया इस पाइप जो मोटा गया है बारा पॉंट 12.7 mm GI का पाइप है 12.7 mm GI का पाइप है ठीक है दो दो यह चीज़े आपको पूरी लिखनी है है ठीक है अब यह सिंग में इस प्रकार आएगा दोस्तों अब इतना गया थोड़ा थोड़ा अंदर आ जाओ फिर इसके बाद ओपर चले जाओ नियुक्त लें यहाँ पर दिक्क्कत नहिंद तो ऊपर देखो यह आ गया अब इसके उपर यहाँ तक आने बाद में क्या करेंगे कास्त अपर सेमेंट का बोक्स बना देंगे क्यों बनाते है यह आपके बारे मोसम से सुरुक्ष्या करने एक लिए यानि आपी दूर वगेरा बर्शनात वगेरा इसे इसके उपर कि शिप्रकार रखा यह आवर्ण नहीं चड़े और आपका अर्थ एक्टम सही रहे अब इसके बाद में यह क्या आपका कास्ट आईरन का बॉक्स ठेक है और यह क्या आपका अब यहाँ पर जाने के दोस्तों यह आपकी जो पाइप है यह पाइप किसे जुड़ी है एक आते आपकी फनल मेरे साब से आप अच्छे से जानती में होंगे कि फनल क्या होती है जो आपने दुकानों पर देखा होगा कि इसके परकार की डिकट भी नहीं आ रही होगी दोस्तों तो इस प्रकार आपका यह प्लेट अर्ठी कलगबक तयार होगी दोस्तों अर इसमें क्यों होतता है यह क्या है आपका cement concrete box इसके अलावा यह क्या है funnel इसके अलावा बाद बाद दोस्तों यहां से लेके यहां तक यह गड़ा है यह आपका 1.5 liter है इसके अलावा यह 1.5 3 meter के रहे तक होता है इस प्रकार यह आपका अर्थ बनके तयार हो गया तो इस प्रकार आपको यह अर्थ बनाना है जिसमें मैंने लगबग आपकी सारी चीज़े किलेर कर दी यह आपका क्या है कोपर की plate है अगर इसी जगह कोपर की जगह अगर आपकी GI की plate होती तो वह 6.30 mm की होती और स्टार्टिक बताने फुरी डिटेल बताने पूरा ध्यार रहा है दो यह अनि पसे पहले क्या करें हैं प्लेट समान दाफ्तों करें अगर प्लेट कोपर की है तो इसके नट वोट सब्सक्राइब कोपर को जाए जिससे क्या होगा उसका पर पर प्रति रोज कम होगा वहां पर अर्थे अच्छे से काम करेंगा तो यह आपकी इसमें आ गए इसके अलाओ यह आपका दूसरा जी wao यानि इस प्लेट के चारो और फंदहर रिंगल उर्द्वादर इस्थिन में खड़ी रखते हैं जोगोगी उसे उद्वादर बोलते हैं तो आपकी यह रिंडबलेट के दूरों वर नंबर 51 इसके बाद में ऊपर का सेंट सेंट बोक्स बना दिया इस सिमेंट कंक्रीट बोक्स के उपर ये क्या है फरनल इसके अंदर और इसके उप्रकाश डाने का धक्कन लगा दिया कभी-कभी अगर इसमें पान को डाना हो तो इसको ठागी फिर गरेंगे और आपका जो अर्थ है जो अर्थ को हमेंसे 6 या 12 मंद से देख लेना चाहिए जिसमें इससे कुछ कमी हो वह हम दूर कर सकते हैं दोस्तो मेरे साब जे प्लेट अर्थिं में आपको कि शिप्रकाश के दिक्कत नहीं है नेश्ट क्लास आपकी 5 अर्थिं के लिए